दोस्तों, बातों से बताशे फोड़ने वाले bjp के नेता सिर्फ बातों में यकीन रखते हैं, काम में नहीं। इसके एक नहीं अनेक उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत हैं। साथ ही जो कहते हैं ठीक उसका विपरीत करते हैं, इसके भी अनेकानेक उदाहरण आपके सामने हैं। उदाहरण के लिए कहा गया था कि काला धन लाएंगे, नहीं आया। कहा गया था कि पेट्रोल डीजल सस्ता करके देंगे, नहीं हुआ। कहा गया था कि दो करोड़ रोजगार देंगे, नहीं दिए। मध्यप्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक लाख रोजगार की बात की थी, लेकिन नहीं दिए। ठीक इसी तरीके से मध्यप्रदेश में bjp के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक बात और कह दी है, जिसे जानने के बाद हम ये सोचने पर मजबूर हैं कि इसका विपरीत अगर हो गया तो आपकी जिंदगी पर क्या असर पड़ जाएगा। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. दोस्तों, सभी से एक ही अपील है कि इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर आप लोग शेयर कीजिए। दोस्तों, मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट कर कहा कि आज भोपाल में श्यामला पहाड़ी पर सुश्री uma bharti दीदी जी के साथ उन्होंने बरगद, आंवला और पुत्रजीवक का पौधा रोपा। उन्होंने कहा कि जीने के लिए जिंदगी ही नहीं, जीवन में धूप और छांव का होना जरूरी है, जो प्रकृति से हमें मिलता है। सोचिए, ये कह रहे हैं मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। कहीं अगर इसका विपरीत हो गया, यानी कि आपकी जिंदगी से उन्होंने अगर धूप और छांव छीन लिए, तो सोचिए आपकी जिंदगी का क्या होगा मध्यप्रदेश के भीतर। क्योंकि मध्यप्रदेश में जो हालात शिक्षकों के, बेरोजगारों के हैं, उससे तो आप सभी अवगत हैं। जीडीपी भले सरकार की बढ़ गई हो, लेकिन शायद आम आदमी की नहीं बढ़ी। जैसे ही ये ट्वीट मध्यप्रदेश की जनता ने देखा तो लोगों ने अपनी प्रतिक्रियाएं देना चालू कर दी। एक यूजर लिख रहे हैं कि वाह, पौधे लगा रहे हैं, सौ चूहे बिल्ली खाकर हज को चली, बक्सवा में जंगल कट रहे हैं, यहाँ दो तीन पौधे लगा करके मुख्यमंत्री जी अपना काम दिखा रहे हैं। तो एक यूजर कह रहे हैं कि शिक्षकों की नियुक्ति पर काम कीजिए मामा जी। इसके साथ ही साथ कह रहे हैं एक यूजर कि bjp का नाम बदल देना चाहिए, सबका साथ सब बर्बाद कर देना चाहिए। इसके साथ ही साथ एक यूजर और अपने मन की बात कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अब पेड़ पौधों के नाम भी बदलना चालू कर देना चाहिए। तो इस प्रकार uma bharti जी ने मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के साथ पौधा रोपा। हो सकता है कि uma bharti जी ने पूछा होगा और आपका बेटे की पढ़ाई अमेरिका में कैसी चल रही है, क्योंकि मध्यप्रदेश के बेटे बेटियों से तो अब किसी को मतलब रहा नहीं, तो मुख्यमंत्री जी से हालचाल पूछ लिए होंगे। वैसे तो मध्यप्रदेश के क्या हालात हैं गैस को लेकर के, पेट्रोल को लेकर के, डीजल को लेकर के, आप सभी लोग परिचित हैं। लेकिन शायद मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री जी शिवराज सिंह चौहान जी परिचित होकर भी अपरिचित होने का नाटक कर रहे हैं। उन्हें जनता के दुखों से, जनता के कष्टों से, जनता की परेशानियों से कोई सरोकार नहीं है। सिर्फ सरोकार है तो अपने बच्चों से, उनको अमेरिका भेजेंगे, बाकी मध्यप्रदेश के बच्चे क्या करें, शिक्षकों का भविष्य क्या हो, उन्हें एक प्रतिशत का इससे लेना देना नहीं है।
दोस्तों, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने ये जो ट्वीट किया है पेड़ों को लेकर के और जिंदगी की जो बात कर रहे हैं धूप और छांव की, उस पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। Saral Talk को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ Saral Talk के फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पेज को भी फॉलो कीजिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।